अभी जूम टेस्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ मैक्सिमम कितना ज़्यादा तीनों के अंदर आप जूम कर सकते हैं। फर्स्ट POCO F5 के अंदर तो ये हो गया टोटल 10x zoom. Next आ जाता है हमारा iQOO Neo 7 और इसके अंदर भी हो गया टोटल 10x। सबसे लास्ट हमारा vivo V27 Pro, तो इसके अंदर भी होता है 10x zoom. तो तीनों के अंदर ही 10x पे क्लिक कर लेते हैं। शार्पनेस क्लियरिटी स्लाइटली बेटर लग रहा है POCO F5 के अंदर। Neo 7 बहुत ही ज़्यादा बेकार, V27 Pro भी उतना अच्छा नहीं है। अब तीनों की नॉर्मल फ्रंट कैमरा इंटरफेस आप देख सकते हैं, स्टैंडर्ड इंटरफेस कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। तीनों के अंदर ही HDR on करके क्लिक करते ये एक परफेक्ट HDR situation है। एंड अभी तीनों के अंदर ही HDR मैंने ऑफ कर दिया, HDR off करके क्लिक करते हैं। डायनेमिक रेंज के अंदर कैसा हमें डिफरेंस देखने को मिल रहा है तीनों के अंदर ही आप देख सकते हैं HDR on and off के अंदर। Neo 7 and V27 Pro के अंदर हमें HD portrait का ऑप्शन देखने को मिलता है। F5 के अंदर ये ऑप्शन नहीं दिया है। तीनों के थ्री लाइन आइकॉन के अंदर मैं आपको क्लिक करके दिखाऊं, सेटिंग्स के अंदर आप देख सकते हैं शॉर्टकट बटन के अंदर फास्ट ही मिल जाता है रेशियो, रेशियो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है timer three second, five second and ten second का टाइमर, तीनों के अंदर ही यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। स्लाइटली ज्यादा फीचर देखने को मिल रहा है F5 के अंदर, आप देख सकते हैं voice shutter, palm shutter, movie frame, grid line, time brush, जो Neo 7 and V27 Pro के अंदर तो दिया है बट इतना ज्यादा नहीं, only frame line, level and watermark दिया है। और ये हमने तीनों का ही रेशियो फुल स्क्रीन कर दिया है। फुल स्क्रीन पे कितना ज्यादा एरिया यहाँ पे व्यू हो रहा है, थ्री टू फोर ऑब्वियसली बेहतर है, बट फुल स्क्रीन पे तीनों का ही व्यू आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं लाइव देख के बताऊँ स्क्रीन के ऊपर F5 मुझे बहुत ही ज्यादा सही लग रहा है। स्क्रीन के ऊपर ब्यूटिफिकेशन वगैरह नॉर्मल फोटो मोड के अंदर बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। नेक्स्ट तीनों का ही सेटिंग्स के अंदर चलते हैं। F5 के अंदर time stop, mirror front camera, picture quality high, standard and low पे रख सकते हैं। Time button function, tap to take photo, customize के अंदर feature layout, camera modes, interface का कलर यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं एंड साउंड को भी यहाँ से आप शटर क्लिक को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। Neo 7 and V27 Pro का सेटिंग ऑलमोस्ट सेम ही है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सब कुछ सेम ही ऑप्शन दिया है। Shutter sound, location, mirror selfie, keep setting के अंदर camera mode, photo mode, portrait mode, pro mode, watermark के अंदर कस्टमाइज करके अपना नाम वगैरह यहाँ से आप लिख सकते हैं। V27 Pro के अंदर एक्स्ट्रा एक ऑप्शन मिलता है ए आई आई ऑटो फोकस, इसको आप left eye, right eye and auto पे रख सकते हैं। तीनों के अंदर ही ग्रिड लाइन का ऑप्शन मिलता है बट बैलेंस ऑप्शन हमें ये दोनों के अंदर देखने को मिलता है, बट POCO F5 के अंदर कुछ ऐसे करके आप बैलेंस नहीं कर सकते। ये येलो लाइन जो Neo 7 के अंदर देखने को मिल रहा है, ऐसे आप बैलेंस नहीं कर सकते POCO F5 के अंदर। अब तीनों का ही पोर्ट्रेट मोड मैं आपको दिखाता हूँ, लाइव ब्लर डिटेक्शन कैसा देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आप तीनों के अंदर ही लाइव देख सकते हैं। ऑब्वियसली इसको आप इंक्रीज डिक्रीज तीनों के अंदर ही कर सकते हैं और डिटेल में हम इसको देखेंगे। अभी तीनों के अंदर ही मैंने अपर्चर 1.4 कर दिया है, सबसे लो अपर्चर। यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं।
नेक्स्ट 4.0 और सबसे लास्ट F11। ये हमने 1.4 अपर्चर पे क्लिक किया। सबसे ज़्यादा ब्लर अगर आप चाहते हैं तो कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। एज डिटेक्शन आप देख सकते हैं तीनों के अंदर ही बहुत ही अच्छी तरीके से कैप्चर किया है। तीनों के अंदर ही मुझे नियो 7 के अंदर स्लाइटली एज डिटेक्शन में प्रॉब्लम लग रहा है। नेक्स्ट ये F4.0 थोड़ा सा कम ब्लर और ये पे पोको F5 के अंदर एज डिटेक्शन में स्लाइटली प्रॉब्लम। नियो 7 का हाल कुछ ऐसा है, ब्यूटिफिकेशन उतना ही बढ़िया नहीं है, बट V27 Pro हर एक जगह पे एज डिटेक्शन को बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन किया है एंड इसके साथ फेस ब्यूटिफिकेशन भी बहुत ही खूबसूरत है। एंड सबसे लास्ट ये F11 सबसे कम ब्लर, ये पे F5 के अंदर ब्लर डिटेक्शन ठीक ठाक ही लग रहा है। नियो 7 का फोटो उतना भी ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं है। V27 Pro बहुत ही ज्यादा खूबसूरत ब्यूटीफाई किया है फेस को एंड तीनों का ही फुल एग्जिट डेटा आप देख सकते हैं। ज्यादा इन्फॉर्मेशन कैप्चर किया पोको F5। अभी लाइव व्यू जो आप देख सकते हैं F2.0 पे अच्छा खासा सनलाइट के अंदर ऐसे लाइव व्यू हमें देखने को मिलता है पोर्ट्रेट मोड के अंदर। यहाँ पे मुझे एक रेडी टोन देखने को मिल रहा है पोको F5 के अंदर। आप देख सकते हैं फेस के ऊपर अच्छी तरीके से ब्यूटिफिकेशन को अप्लाई किया एंड ऑब्वियसली फोटो खींचने के बाद ये एज डिटेक्शन भी 90% के आसपास सही कर देता है। बट एक इंटरेस्टिंग चीज जो पोको F5 के अंदर हमें देखने को मिलता है वो ये दोनों आंसर के अंदर नहीं मिलता। अब फोटो मोड के अंदर ब्यूटिफिकेशन को अप्लाई कर सकते हैं, फेस ब्यूटिफिकेशन को यहाँ पे आप देख सकते हैं smooth, big eyes, nose, chin, lips, hair line, ये सब कुछ आप एडजस्ट कर सकते हैं नॉर्मल फोटो मोड के अंदर। इसके साथ ही पोर्ट्रेट मोड के अंदर एक ब्यूटिफिकेशन ऑप्शन दिया है, इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। But Neo 7 and V27 Pro के अंदर नॉर्मल फोटो मोड में हमें कोई भी ब्यूटिफिकेशन ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे फिल्टर ऑप्शन तो दिया है, सो फेस को अगर आप ब्यूटीफाई करना चाहते हैं तो पोर्ट्रेट मोड से ही आपको फोटो खींचना पड़ेगा। अब फेस ब्यूटिफिकेशन ऑप्शन कितने सारे यहाँ पे दिया है, एक एक करके देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं तीनों के अंदर ही मैंने फेस ब्यूटिफिकेशन ऑप्शन खोल लिया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने सारे दिया है F5 के अंदर। नेक्स्ट नियो 7 के अंदर भी बहुत सारे कुछ दिया है एंड V27 Pro के अंदर भी ऑलमोस्ट सेम ही दिया है। ये दो हैंडसेट के अंदर हमें मेकअप एंड पोस्चर का ऑप्शन मिलता है जो लड़कियों के लिए बहुत ही ज्यादा सही है। तो ये मेकअप वगैरह यूज करके अपने फेस को आप और भी ज्यादा अट्रैक्टिव एंड स्मूथ बना सकते हैं। अब बैक कैमरा का फुल इंटरफेस ये पे आप देख सकते हैं। F5 के अंदर 0.66 अल्ट्रावाइड पे ले जा सकते हैं, नियो 7 के अंदर ये पॉसिबल नहीं है एंड इसके साथ V27 Pro के अंदर भी आप 0.66 अल्ट्रावाइड पे ले जा सकते हैं, जिसकी वजह से ऐसे खूबसूरत सीन वगैरह आप कैप्चर कर सकते हैं आराम से। फर्स्ट तीनों के अंदर ये अल्ट्रावाइड पे क्लिक कर लेते हैं। अल्ट्रावाइड का फोटो आप देख सकते हैं, नियो 7 के अंदर पॉसिबल नहीं है तो हमने 1x पे क्लिक किया। थोड़ा सा जूम करके अगर मैं आपको दिखाऊं, शार्पनेस क्लियरिटी के साथ कलर भी F5 के अंदर मुझे स्लाइटली बेटर लग रहा है। बट एक चीज मैं नोटिस कर रहा हूँ, V27 Pro के अंदर आप देख सकते हैं कितना ज्यादा बड़ा एरिया यहाँ पे कैप्चर हुआ है, बट F5 के अंदर स्लाइटली क्रॉप। अभी तीनों के अंदर ही 1x पे क्लिक कर लेते हैं तो ये तीनों का 1x का फोटो मुझसे अगर आप पूछोगे तो V27 का मुझे बेटर लग रहा है, कलर वगैरह बहुत ही ज्यादा सही है। हम थोड़ा सा तीनों के अंदर ही जूम करके अगर मैं आपको दिखाऊं, पोको F5 एक रेडी टोन प्रोवाइड कर रहा है। अब तीनों का HDR टेस्ट कर लेते हैं, डायनामिक रेंज कैसा आता है। अभी HDR को ऑन करके तीनों के अंदर ये तीनों के अंदर ही हमने एच डी आर ऑन करके क्लिक किया। F5 का स्लाइटली बेटर है बट सन फ्लर को अच्छे तरीके से कंट्रोल नहीं कर पाया। V27 Pro and Neo 7 बहुत ही क्लोज कैप्चर किया है। अब ये एक परफेक्ट सिचुएशन है ए आई मोड के लिए, तो तीनों का ही ए आई मोड यहाँ पे हम टेस्ट कर लेंगे कैसे काम करता है। यहाँ पे V27 Pro and F5 के अंदर तो ए आई मोड दिया है बट Neo 7 में कोई भी ए आई मोड देखने को नहीं मिल रहा है। तो अभी ए आई मोड ऑन करके क्लिक करते हैं एंड अभी ए आई मोड को ऑफ करके दोनों के अंदर एक क्लिक करते हैं। तो ये फोटो हमने ए आई मोड ऑफ करके लिया है और ये हमने ए आई मोड ऑन करके लिया है। V27 Pro के अंदर A I mode on and off के अंदर उतना भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है बट F5 के अंदर अच्छा खासा मुझे डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अब तीनों के मोड सेटिंग्स आप देख लो, मोड के अंदर कितने सारे हमें फीचर्स मिलता है, sixty four M P, sixty four M P, but V27 Pro का प्राइस स्लाइटली ज़्यादा है तो उसके वजह से super moon, double exposure, live photo, sports, long exposure, ये कुछ एक्स्ट्रा मोड दिया है। अब तीनों का ही हाई रेजोल्यूशन मोड पे एक फोटो क्लिक करके देखते हैं कितना ज़्यादा मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन कैप्चर करता है तीनों ही। तो 64 MP पे तीनों का high resolution normal photo quality तो कुछ ऐसा आता है एंड इससे भी ज़्यादा हम जूम करेंगे, मैक्सिमम जूम, तो ये 64 MP पे अगर आप क्लिक करते हैं तीनों के अंदर कुछ ऐसा हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। और यहाँ पे भी पोको F5 का रेजोल्यूशन बहुत ही बढ़िया है, इन्फॉर्मेशन भी बहुत ही अच्छी तरीके से स्ट्रक्चर वगैरह मेंटेन किया फोटो के अंदर। सबसे हाई रेजोल्यूशन अगर आप यूज करते हैं तीनों के अंदर तो ये रहा तीनों का एग्जिट डेटा। अब तीनों के अंदर ही प्रो मोड अगर आप देखना चाहते हैं ये आप देख सकते हैं। प्रो मोड का इंटरफेस कुछ ऐसा है, white balance, aperture, shutter speed, ISO, ये आप कस्टमाइज करके तीनों के अंदर ही कंट्रोल कर सकते हैं। एक चीज जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रॉ मोड पे आप शूट कर सकते हैं V27 Pro and Neo 7 के अंदर, बट पोको F5 के अंदर रॉ मोड पे शूट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। एंड तीनों के थ्री लाइन आइकॉन के अंदर आप क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा हमें प्रो मोड के अंदर ऑप्शन देखने को मिलता है। Neo 7 and V27 Pro का ऑलमोस्ट सेम ही है, level, stabilization, bracketing, interval shoot, frame line, अलग अलग हाईलाइटेड पॉइंट यहाँ पे आप पा सकते हैं प्रोफेशनल फोटोग्राफी के लिए। एंड 64 MP का भी यहाँ पे शॉर्टकट बटन दिया है। अब कंप्लीट वीडियो इंटरफेस आप देख सकते हैं, 0.6x अल्ट्रावाइड पे आप V27 Pro and Poco F5 के अंदर रिकॉर्ड कर सकते हैं अल्ट्रावाइड पे, बट रेजोल्यूशन भी थोड़ा सा आपको लॉस हो जाएगा। फुल एच डी थर्टी पीस पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं अल्ट्रावाइड पे, बट जब आप फुल एच डी सिक्सटी पीस कर दोगे V27 Pro के अंदर तो ये अल्ट्रावाइड से स्विच होकर वन एक्स पे चला गया। स्टेबलेशन की बात करूँ तो यहाँ पे पोको F5 के अंदर ओनली आप स्टडी वीडियो मोड को ऑन ऑफ कर सकते हैं। Neo 7 के अंदर दो ऑप्शन मिलता है, standard stabilization and ultra stabilization. V27 Pro के अंदर भी दो ऑप्शन दिया है, standard and ultra steady. V27 Pro के अंदर ए आई बोल के ये एक मोड दिया है, तो ये आप देख सकते हैं। ऐसे ब्लर वीडियो, पोर्ट्रेट वीडियो अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं ये ओनली V27 Pro के अंदर ही पॉसिबल है। पोको F5 के अंदर ऐसा फीचर नहीं दिया है। एंड पोर्ट्रेट वीडियो में V27 Pro के अंदर अपर्चर भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। रेजोल्यूशन की बात करूँ तो पोको F5 के अंदर मैक्सिमम आप 4K 30 FPS पे ले जा सकते हैं। iQOO Neo 7 के अंदर 4K 60 FPS support करता है एंड vivo V27 Pro के अंदर भी 4K 60 FPS support करता है maximum high resolution. And front camera का वीडियो इंटरफेस तीनों का कुछ ऐसा है। V27 Pro के अंदर 4K 60 FPS पे आप फ्रंट कैमरे से व्लॉग कर सकते हैं, ऐसे हाई रेजोल्यूशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। Neo 7 के अंदर only full H D thirty FPS and Poco F5 के अंदर maximum full H D sixty F P S.
अभी तीनों के अंदर ही मैक्रो कैमरा टेस्ट करके देखते हैं कैसा काम करता है। मैक्रो मोड को ऐसे मैं ऑन कर रहा हूँ। Neo 7 के अंदर मैक्रो का ये ऑप्शन दिया है सुपर मैक्रो। तो फास्ट पोको F5 से क्लिक कर लेते हैं iQOO Neo 7 V27 Pro। तो ये रहा तीनों का मैक्रो सैंपल। पोको F5 का बहुत ही ज़्यादा बेकार, Neo 7 ठीक ठाक कैप्चर किया है, बट V27 Pro बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो मैक्रो के अंदर नंबर वन पोजीशन पे V27 Pro, then iQOO Neo 7 second position. अब तीनों के बैक कैमरा से मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ नॉर्मल स्टैंडर्ड वन एक्स मोड पे। एंड रेजोल्यूशन की बात करूँ तो मैक्सिमम रेजोल्यूशन पे तीनों का ही मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ four K thirty F P S Poco F5 के अंदर, बाकी ये दो हैंडसेट के अंदर फोर के सिक्सटी एफ पी एस। तो नॉर्मली ऐसे अगर मैं शेक करके दिखाऊँ तो स्टेबलाइजेशन कैसा काम कर रही है पे आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो स्टेबलाइजेशन ऑप्शन दिया है ये मैंने किसी के अंदर भी ऑन नहीं किया, विदाउट स्टेबलाइजेशन ऑन किए हुए ऐसे नॉर्मली अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं ना, ऐसे वॉक करते तो आप देख सकते हैं तीनों के ही मैक्सिमम रेजोल्यूशन हाई रेजोल्यूशन पे कैसा वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है four K sixty F P S and Poco F5 के अंदर four K thirty F P S. And ऐसे बैक कैमरे से अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते, व्लॉगिंग वगैरह करते तो ये भी आप देख लो कि इसके अंदर हाई रेजोल्यूशन पे बेटर व्लॉग, बेटर क्वालिटी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब अल्ट्रावाइड पे अगर मैं रिकॉर्ड करके दिखाऊँ तो दोनों के अंदर ही फुल एच डी थर्टी एफ पे रिकॉर्ड हो रहा है। Neo 7 के अंदर अल्ट्रावाइड का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो V27 Pro and Poco F5 के अंदर यहाँ पे मैं अल्ट्रावाइड पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, किसके अंदर ज़्यादा वाइड एंगल व्यू हो रहा है। और आसपास थोड़ा सा अगर मैं मूव करके दिखाऊँ तो थर्टी पीस की वजह से उतना ज़्यादा स्मूथ फ्रेम तो हमें देखने को नहीं मिल रहा है। शार्पनेस क्लियरिटी अल्ट्रावाइड वीडियो के अंदर F5 में स्लाइटली बेटर लग रहा है, बट F5 में एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बड़ा फ्रेम हमें देखने को मिल रहा है। और ये है तीनों का फ्रंट कैमरा का वीडियो एच डी आर सिचुएशन में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो ऐसे वन एक्स पे अगर आप रिकॉर्ड करते हैं फ्रंट कैमरा से, सेमी सिचुएशन में मुझे F5 के अंदर बहुत ही ज़्यादा रेडी टोन मिल रहा है। एंड पूरी तरीके से सन को फेस करके मैं अगर वीडियो रिकॉर्ड करके दिखाऊँ तो ये आप देख सकते हैं फ्रंट कैमरा से वीडियो अगर आप रिकॉर्ड करते हैं F5 बहुत ही ज़्यादा वाइड एंगल मिल रहा है compare to V27 Pro। Face के कलर भी आप देख सकते हैं V27 Pro के अंदर स्लाइटली बेटर है, बट एक रेडी टोन मिल रहा है पोको F5 के अंदर।